नमस्कार भाई, welcome back to my YouTube channel. मैं प्रवीण, मैं आपको hair transplant की जर्नी इस चैनल पर शेयर करते आया हूँ। मैंने हमेशा हर एक चीज़ को आपको शेयर किया है, मैंने जिस चीज़ को भी फेस किया है। तो मैंने सबसे पहले जब अपना hair transplant कराया था तो उस टाइम पर शेडिंग फेज आया था। तो शेडिंग फेज के टाइम पर मैंने आपको शेयर किया था कि मेरे बाल झड़ चुके हैं, अब मेरे वापस कब तक आएंगे। तो मैंने लगातार वीडियो बनाया और आपको शेयर किया और मेरा जो ट्रांसप्लांट हुआ बिल्कुल सक्सेसफुल हुआ, बहुत अच्छा रिजल्ट आया। ट्रांसप्लांट के पहले की कंडीशन देखिए कि क्या थी और अब क्या है, मतलब कि अब कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मैं निश्चिंत हूँ अपनी लाइफ में। दो साल मुझे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। और जैसे ही मैं शेयर करते रहूँगा आपको, मैं आठ दस साल और आगे तक शेयर करूंगा ताकि आपको भी पता चले कि hair transplant का रिजल्ट कब तक रहता है। आज हम बात करने वाले हैं shockingloss पर। आपने शेडिंग फेज सुना होगा, shockingloss कभी नहीं सुना होगा, मैंने भी नहीं सुना था। मुझे आज पता चला कि आपको शेयर करना चाहिए। एक भाई ने मुझे अपनी वीडियो शेयर की, फोटो शेयर की, तो मैंने उनको देखा तो मुझे लगा कि इनका hair transplant fail हो गया, बट बाद में पता चला कि इनका shockingloss है। मतलब ये shockingloss क्या होता है, जब हम सर्जरी कराते हैं तो क्या होता है, हमारे एग्जिस्टिंग hair भी अफेक्टेड हो जाते हैं, सॉरी, तो वो भी झड़ जाते हैं। तो अब उनको कैसे वापस लाएं, क्या दिक्कत हो जाती है, आखिर ऐसा क्यों होता है, तो इसके बारे में हम पूरा डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल ध्यान देना, और कभी आपके साथ ऐसा हो तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्या करना है कि जैसे आप अपना ट्रांसप्लांट कराते हो, ट्रांसप्लांट के बाद आपकी कंडीशन काफ़ी अच्छी होती है। फिर उसके बाद कुछ टाइम बाद आपका जो डोनर एरिया से क्या होता है कि आपके ग्राफ्ट निकाले जाते हैं, तो उसके आसपास वाले और भी ग्राफ्ट नीचे गिर जाते हैं, ठीक है, वो भी झड़ जाते हैं, तो कुछ गंजापन पीछे भी आ जाता है। तो ये जब दिक्कत आती है, जिस दिक्कत का हम सामना करते हैं और हमें ऐसा लगता है कि हमारा ट्रांसप्लांट फेल है, तो मैंने जब डॉक्टर से बात की तो उन्होंने बताया कि तीन से चार महीने में ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, फिल हो जाता है, इसके टेंशन की बिल्कुल बात ही नहीं है, ठीक है, इस चीज़ को टेंशन मत लो। एक भाई का हुआ है, मैं आपको उनका वीडियो भी बना के शेयर करूंगा जब इनका कवर हो जाएगा। इनकी मैंने फोटो शेयर की और जब इनका ये कवर हो जाएगा तो इनको शेयर करूंगा कि इनका बढ़िया हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसकी टेंशन बिल्कुल भी मत लेना कि ऐसा कुछ होता है, ठीक है। अब अ, ये जो shockingloss है तो ये कितने लोगों में होता है, तो ये, अ, ये समझ लो कि जैसे हम हज़ार सर्जरी होती है तो हज़ार में से दस पंद्रह लोगों को जरूर ये हो जाता है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। और यदि shockingloss आया है तो हंड्रेड परसेंट ये रिकवर होगा, इसकी बिल्कुल टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। मैं बस मुद्दे की बात करता हूँ, यहाँ वहाँ घुमा की बात नहीं करता हूँ। अब इसको रिकवर करने के लिए हमें क्या ट्रीटमेंट लेना होता है, तो हमें बस कुछ नहीं, यहाँ पर अच्छा प्रॉपर डाइट को रखना होता है और इस जगह पर हमें क्या करना होता है, अ, ये जो minoxidil होता है, minoxidil को प्रॉपर लगाना होता है, जिससे हमारा रिकवर हो जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है, ठीक है। तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और मेरा ये टारगेट है, क्योंकि अभी सब्सक्राइबर जैसे दो हज़ार के आसपास है तो लगभग दस हज़ार करना है, तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको मेरे वीडियोस कितने अच्छे लगते हैं, ठीक है। Thank you, bye bye.